एक बड़ी ही प्यारी सी सुबह के साथ में एक नए दिन की शुरुआत करते हैं पूरे जोश के साथ में। और आज है संडे, संडे को फंडे बनाते हुए आज स्टडी डे भी बनाते हैं, तो काफ़ी प्यारा आज का ये डिस्कशन रहने वाला है। कुछ खट्टी मीठी बातें जानने को मिलेगी, कुछ न्यूज़, कुछ इन्फॉर्मेशन, कुछ आप लोगों के एग्जाम से रिलेटेड बातें, जैसे कि एग्जाम के बारे में अभी एक न्यूज़ आई है कि सुप्रीम कोर्ट में कुछ बातें की जा रही हैं, खासकर UPSC के अटेम्प्ट को लेकर कैसे आगे चलना है, तो उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। पर सबसे पहले आप लोगों के सामने है आज की एक मोटिवेशन कोट। ये सारी वो कोटेशन होती है जो आप लोग कमेंट बॉक्स में डालते हैं, तो उन्हीं में से जो कोटेशन मुझे एक तरीके से अच्छी लगती है तो उसको उठा लेता हूँ। नहीं, ये शब्द गलत है यहाँ बोलना कि अच्छी लगती है, अच्छी तो मुझे सारी लगती हैं, मतलब जो भी मेरे सामने रैंडमली आती है और पढ़ने में एकदम वो नहीं कि मुँह पे अच्छा बैठ गई एकदम थोड़ा सा, तो उसको मैं नॉर्मली उठा लेता हूँ। और ये सारी कोटेशन जो है आप पोस्ट करते हैं तो आप लोग अच्छे से जिस तरीके से इतनी सारी मोटिवेशन कोट पोस्ट करते हैं वो कई बार तो मुझे मोटिवेट करती हैं खुद, ठीक है। जब कोटेशन पढ़ने के बाद में तो मैं खुद भी मोटिवेट होता हूँ उनसे, तो आप लोग भी एक दूसरे की कोटेशन पढ़ा कीजिए। और अभी जैसे एग्जाम आप लोगों के पास में आ रहे हैं तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट आप लोगों से हो रहा है कि उस कोटेशन के साथ में अगर कोई भी आप लोग एक क्वेश्चन भी ऐड कर दें, यानी कि जैसे प्रीलिम्स का क्वेश्चन ऐड कर दिया ऑब्जेक्टिव टाइप, तो आंसर भी एक दूसरे का दिया कीजिए और कमेंट बॉक्स में ही आप लोगों को देखने को मिलेगा एक अच्छा खासा डिस्कशन आप लोगों के सामने निकल कर आएगा। तो एक कोटेशन के साथ में एक क्वेश्चन भी ऐड कर दीजिए प्रीलिम्स का। ये प्रीलिम्स का मतलब किसी भी एग्जाम का हो सकता है, पर लेकिन ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन हो, ठीक है। तो ये आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, तो देखता हूँ कौन कौन करते हैं। वैसे कमेंट में आप लोगों के मैक्सिमम सबके ही देखता हूँ। तो ये अच्छे से आप लोग अगर चीज़ों को इस तरीके से और करना स्टार्ट करेंगे तो एक और अच्छा माहौल बन जाएगा। जैसे गुड मॉर्निंग गुड आफ्टरनून आप लोग लिख रहे हैं, ठीक है, उसके नीचे एक क्वेश्चन ऐड कर दीजिए या कुछ फैक्ट्स जो आप लोगों ने पढ़े हैं वो ऐड कर दीजिए। तो इससे दो फायदे होंगे, एक तो आप लोगों का रिविजन हो जाएगा और दूसरा उसके ऊपर डिस्कशन हो जाएगा, कुछ और पॉइंट्स आप लोगों को जानने को मिल जाएंगे। तो इनके साथ में छोटी छोटी चीज़ और ऐड करना स्टार्ट करो तो और अच्छा डिस्कशन आप लोगों के सामने निकल कर आएगा और एक प्रोडक्टिव माहौल आप लोगों को बनता हुआ नजर आएगा, ठीक है। बड़ी ही इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर बोली गई है कि गलती उसी से होती है जो मेहनत करता है। अगर आप लोगों ने एक कोटेशन सुनी होगी कि वो क्या समझेंगे चीज़ों को, वो कहते कि कि एक पर्टिकुलर जो बात बोली जाती है कि गुमराह तो वो हैं जो घर से निकले ही नहीं, ठीक है। यानी कि एक तरीके से आप लोगों ने सुना होगा कि जो एक तरीके से जो घर से बाहर निकल रहे हैं वो कुछ ना कुछ प्रॉब्लम फेस जरूर करेंगे, पर लेकिन जो घर से बाहर ही नहीं निकल रहे हैं, कुछ करने के लिए तैयार ही नहीं है, तो वो कैसे कोई प्रॉब्लम फेस करेंगे। तो इसके चलते यहाँ पर बोला, बोला ही गया कि गलती उसी से होती है जो मेहनत करता है। बाकी यहाँ पर जो ऐसे लोग हैं जो दूसरों में कमियां निकालते रहते हैं तो उन लोगों को गलती ढूंढने में ही उनका जीवन बीत जाता है। पर लेकिन वो लोग भी आप लोगों के लिए अच्छे हैं क्योंकि आप लोगों को बता रहे हैं कि ये चीज़ गलत है, इसको सुधार लो, वो भी आप लोगों में एक इंप्रूवमेंट कर रहे हैं, तो आप लोगों को तो उनको भी अप्रिशिएट करना चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से लाइफ देखिए कि आप लोगों की लाइफ में क्या प्रोडक्टिविटी आ रही है और वो प्रोडक्टिविटी आप लोगों की बढ़ती रहनी चाहिए, ये काफ़ी ज़्यादा जरूरी है, ठीक है। तो ये कुछ बातें हैं जो भी आप लोगों को मैं बातें बताता हूँ किसी भी दिन, अगर उसमें से थोड़ी भी आप लोग इंपॉर्टेंट लगे और उनको आप लोग लाइफ में इंप्लीमेंट करना चाहते हैं तो आगे के लिए पोस्टपोन मत करना कभी भी। जिस दिन आप लोगों को लगता है कि यार ये अच्छी बात लग गई तो सर ने कुछ ऐसी बात बोली कि यार ये तो इंप्लीमेंट करनी है, ठीक है, तो उसको उसी दिन इंप्लीमेंट कर लेना, ठीक है। तो एक अच्छे से आप लोगों के अंदर चेंज होते हुए आप लोगों को नजर आएंगे।
सबसे पहले ये एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ यहाँ पर समझ लेते हैं, क्या है यहाँ पर ये। अभी UPSC के जो एस्पायरेंट्स हैं वो यहाँ पर कोर्ट पहुंचे, सुप्रीम कोर्ट, और उनके द्वारा बोला गया कि एक अनदर चांस मिलना चाहिए उन लोगों के लिए जो अभी रिसेंटली कोविड नाइन्टीन की वजह से काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम में रहे। आप लोगों को पता है कि बहुत सारे लोगों की जान जा चुकी है, बहुत सारे लोगों ने किसी ने कोई ना कोई अपना नियर और नियर डियर वन अभी आप लोगों ने खोया है। तो इसके चलते लोगों का जो माइंडसेट है वो काफ़ी ज़्यादा खतरनाक हो चुका है यहाँ पर, यानी एक तरीके से अनस्टेबल हो चुका है। तो उसी के चलते दो यहाँ पर बातें की जा रही हैं, दोनों बातें मैं आप लोगों को बता दूं। एक तो बात यह है कि उन लोगों को एक्स्ट्रा अटेम्प्ट मिलना चाहिए जो लोग आज की डेट में, सुनिएगा ध्यान से, उन लोगों को एक्स्ट्रा अटेम्प्ट मिलना चाहिए जो लोग आज की डेट में 2020 में जो पेपर हुआ था 4 अक्टूबर को, वो पेपर नहीं दे पाए, ठीक है। दूसरा यहाँ पर यह बोला गया है कि पहले वाले तो ये वाले लोग हैं जिनके द्वारा बोला गया कि हम पेपर नहीं दे पाए उस कंडीशन की वजह से। दूसरी कैटेगरी के ये लोग हैं कि पेपर दिया जैसे तैसे देखकर कि हाँ लास्ट अटेम्प्ट था, चलो पेपर दे लेना चाहिए, पर लेकिन फिर भी कंडीशन जो है वो अप टू द मार्क नहीं थी, कोई ना कोई प्रॉब्लम चल रही थी लाइफ में, क्योंकि बहुत सारे लोग जो थे वो कोविड वॉरियर बने हुए थे उस टाइम पर, लोगों की हेल्प कर रहे थे। तो दूसरा उन लोगों को अटेम्प्ट मिलना चाहिए। तो बात ये कही जा रही है, घुमा फिराकर अगर नहीं बोला जाए तो जो 2020 में जिनका लास्ट अटेम्प्ट था उनको और एक एक्स्ट्रा अटेम्प्ट मिलना चाहिए, ये बात यहाँ पर अभी सुप्रीम कोर्ट में है। तो इसके बारे में आप लोगों की क्या राय है, आप लोग क्या सोच रहे हैं इसके बारे में? अगर आप लोगों को लगता है कि ये जेन्युइन मुद्दा है तो देखिए जेन्युइन मुद्दे को कभी भी सपोर्ट करने से पीछे मत हटिए, ठीक है। आप लोगों को लगता है कोई भी जेन्युइन मुद्दा सामने निकल कर आता है, चाहे वो किसी भी एग्जाम से रिलेटेड हो यार, चाहे वो SSC से रिलेटेड हो, Banking से रिलेटेड हो या फिर किसी भी एग्जाम से रिलेटेड हो, तो आप लोग उसको सपोर्ट जरूर कीजिएगा। ये आप लोगों की रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि एक दूसरे के साथ मिलकर काम कीजिए। ये नहीं कि मैं UPSC वाला हूँ SSC को सपोर्ट नहीं करूंगा, मैं स्टेट पीसीएस वाला हूँ मैं, मैं, मैं Banking को सपोर्ट नहीं करूंगा, नहीं। एस्पायरेंट्स हैं और सारे एस्पायरेंट्स एक जैसे हैं, कोई ना कोई कोई दूसरा एग्जाम भी देता रहता है। तो इसलिए कभी भी इन चीज़ों को हमेशा एक दूसरे के सपोर्ट में खड़ा मिलना चाहिए, तभी ताकत होगी और तभी आप लोग जो चाहेंगे उसमें कुछ चेंज आ पाएगा, अगर जेन्युइन मुद्दा है तो, ठीक है। फिर से बोल रहा हूँ, जेन्युइन मुद्दे में हमेशा सपोर्ट करो। अगर कोई फालतू की बातें कर रहा है तो उसमें टाइम वेस्ट नहीं करना है, ये बात आप लोग जरूर ध्यान रखना, ठीक है। आगे चलते हैं, यहाँ पर ये पिक्चर जो है थोड़ी सी दिल को दुखाने वाली है। देखिए यहाँ पर आज की डेट में अगर किसी का भी नियर और डियर वन किसी इंसान का जा रहा है तो कंडीशन ये हो गई है कि एक टाइम ऐसा होता था कि भीड़ लगा करती थी जब किसी इंसान की डेथ हो जाती थी। अब दूर दूर तक भी कोई देखने को नहीं मिलता है कि इंसान आज की डेट में इस तरीके से निकल जा रहा है, ठीक है। आप लोगों ने देखा होगा बहुत सारी अभी बॉडी, मैंने कल भी आप लोगों को पढ़ाया था कि नदियों में बहा दी जाती हैं, इस तरीके की कंडीशन अभी देखने को मिल रही है, क्योंकि लोगों को लकड़ियां भी नहीं मिल रही हैं आज के डेट में जलाने के लिए, इतने लार्ज स्केल पर लोगों की जान गई है। तो ये सिचुएशन कहीं ना कहीं एक अंदर से दयनीय कंडीशन बन जाती है। एक आज की डेट में कोई पड़ोसी है वो भी कंधा देने के लिए तैयार नहीं है अर्थी को, तो उसको अलग तरीके से लेकर जाया जा रहा है। तो ये सारी सिचुएशन जो देश में देखने को मिल रही है ये है कोविड नाइन्टीन की वजह से। कोविड नाइन्टीन के रिलेटेड अब एक अच्छी न्यूज़ यहाँ पर आप लोग ये बोल सकते हैं, हालांकि कोविड नाइन्टीन का नाम आते ही सारी चीज़ बुरी हो जाती है, कि 2 लाख के करीब जो केस हैं वो अभी देखने को मिले जो 4 लाख के करीब पहुंच गए थे, तो लगभग आधे में हम लोग आ चुके हैं। तो ये एक अच्छी बात आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं, ठीक है। और जो एक तरीके से चीज़ें जो हैं डिक्लाइन हो रही है, तो इससे एक, एक लोगों के अंदर कॉन्फिडेंस भी आता है कि हाँ यार अब थोड़ा कुछ सही पैटर्न में चीज़ें देखने को मिल रही हैं। तो इसके चलते आगे देखते हैं क्या होता है। पर लेकिन दवाई जो है ये अच्छी बात है कि दवाई मार्केट में आ रही है, कई तरीके की दवाई अभी आप लोगों को देखने को मिल रही है। तो इसके चलते लोगों को अगर डोज मिल जाता है दवाई का तो उनका इम्यून सिस्टम भी इन चीज़ों के साथ में लड़ने में हेल्प करेगा और ये जो ऐसी चीज़ें हैं हम लोग इनसे कहीं ना कहीं बच पाएंगे। तो अगर आप लोगों को कभी भी मौका मिले, आपका जब भी नंबर आए दवाई को लेकर, तो उसको दवाई को लगाने से मत मत हिचकिएगा, दवाई को आप लोगों को जरूर यूज़ करना है, ठीक है। तो ये इसके बारे में बात की जा रही है। अभी यहाँ पर जो एक इंपॉर्टेंट जो न्यूज़ है जिसके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए, अभी रिसेंटली और भी कई सारी चीज़ें वैसे देखने को मिल रही हैं, पर जो एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल कर आ रही है, अभी आप लोगों ने देखा कि हम लोगों ने एक पर्टिकुलर साइक्लोन से अभी जूझ रहे थे और ये जो पर्टिकुलर साइक्लोन था ये कहाँ पर था, ये था लक ये था यहाँ पर लक्षद्वीप में जो, जो लक्षद्वीप वाला जो रीजन है, बेसिकली लक्षद्वीप नहीं मेनली मेनली था यहाँ पर अरेबियन सी में। तो यहाँ पर ये अरेबियन सी में यानी कि वेस्टर्न घाट की साइड अभी ये साइक्लोन आप लोगों को देखने को मिला। साइक्लोन का नाम क्या था और नाम किसके द्वारा दिया गया था, ये क्वेश्चन है मेरे से, मैंने आप लोगों से पूछना है क्वेश्चन ये, क्योंकि इतनी बार आप लोगों को बता चुका हूं, अब ये चीजें याद हो जानी चाहिए। रेगुलर न्यूज़पेपर डिस्कशन सुनने का फायदा यही है कि बहुत सारी चीजें आप लोगों की रिपीट होती रहती हैं, तो उससे रिविजन भी आप लोगों का साथ साथ में होता रहता है। तो एक डिस्कशन न्यूज़पेपर का ही एक ऐसा मुद्दा है जो ये काम कर सकता है, क्योंकि न्यूज़पेपर में डेली वो न्यूज़ किसी न किसी रीजन से आती रहती है। साइक्लोन आ गया, कल इंपैक्ट डाला, केरला पे परसों पहुंच गया, कर्नाटका तरसों पहुंच गया, महाराष्ट्र, तो वो कई बार रिपीट हो गया। तो इस तरीके से कई बार रिविजन आप लोगों का हो जाता है। तो छोटा सा अगर इसका ध्यान रखिएगा तो आप लोगों को टेंशन देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। अभी जो नया साइक्लोन देखने को मिल रहा है वो देखने को मिल रहा है इस पर्टिकुलर एरिया में, यानी कि बे ऑफ बंगाल वाले रीजन में। तो इसके बारे में बात करते हैं। साइक्लोन का नाम है वाई डबल एस यास, ठीक है। तो यास जो साइक्लोन है यहाँ पर ये ये अभी जो देखने को मिल रहा है, ये देखने को मिल रहा है कहाँ पर, बे ऑफ बंगाल वाले रीजन में। तो अभी ये इंपैक्ट डालने वाला है यहाँ पर उड़ीसा और बंगाल, जो यहाँ पर बेसिकली बंगाल है उसके ऊपर। ये लगभग 26 मई तक बोला जा रहा है कि ये वेस्ट बंगाल में पहुंच जाएगा। और ये किसके द्वारा बोला गया है, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, जिसको आईएमडी आप लोग बोलते हैं, उसके द्वारा ये इंफॉर्मेशन दी गई है। तो अभी हमारा जो वेस्टर्न घाट है वो अभी जूझ रहा था यहाँ पर एक दूसरे साइक्लोन से, अभी नाम ले दिया होता मैंने <laughs> नाम नहीं लेना, ठीक है, आप लोगों को आंसर देना है। अभी यहाँ पर एक नया साइक्लोन आ गया जिसका आप लोगों को नाम पता होना चाहिए और कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, और और भी कुछ इंटरेस्टिंग बातें जानेंगे। यहाँ पर जो Cyclone Yaas है यहाँ पर ये, इसका नाम ओमन के द्वारा दिया गया है, ठीक है। तो ओमन के द्वारा इसका नाम दिया गया है। इसको नॉर्मली जैस्मीन नाम सुना होगा ना इंग्लिश में, कि जैस्मीन का वो इत्र लेके आना, ठीक है, तो वो वाली बात है। तो इसका मतलब होता है एक गुड फ्रेगनेंस, ठीक है। तो एक ऐसा पेड़ जिसकी गुड फ्रेगनेंस है, तो ये इसका मतलब है जैस्मीन आप लोग बोल सकते हैं वैसे। तो इसका मतलब Cyclone Yaas का मतलब जो वो वाला साइक्लोन था जो इसका नाम मैंने आप लोगों से पूछा है उसका मतलब ही बताएगा उसका मतलब क्या था। ये जो साइक्लोन है अभी ईस्ट कोस्ट को यहाँ पर बेसिकली देखेगा, जिसमें उड़ीसा और वेस्ट बंगाल पर बोला जा रहा है काफी इंपैक्ट पड़ने वाला है। और ये बात यहाँ पर बताई गई किसके द्वारा, ये बताई गई इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के द्वारा। और ये कुछ कुछ ऐसा रहने वाला है जैसे अम्फन साइक्लोन आया था ना, उसका जैसा जो यहाँ पर इंपैक्ट पड़ा था ये देखने को मिलेगा। ये जो लिस्ट यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलती है नाम की, जो अलग अलग नाम दिए जाते हैं, ये बेसिकली वर्ल्ड मीटरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन जो है वो एक तरीके से यहाँ पर मेंटेन करके रखती है। ये मेंशन एक तरीके से जो भी कोई नाम आप लोगों को देखने को मिलेगा। और वर्ल्ड मीटरोलॉजिकल डिपार्टमेंट को अगर आप लोगों को समझना है तो बिल्कुल ऐसे समझिए जैसे हमारी कंट्री में आईएमडी हो गया, ठीक है, इसी तरीके से वर्ल्ड में जाएंगे तो यहाँ पर वर्ल्ड में यहाँ पर डब्ल्यूएमओ हो गया। तो हमारी कंट्री का जो आईएमडी है और जो वर्ल्ड में डब्ल्यूएमओ है उसमें टोटल मिलाकर वर्ल्ड में डब्ल्यूएमओ में छह रीजनल ऑफिस हैं। तो उन छह रीजनल ऑफिस में से एक इसका रीजनल ऑफिस हमारी कंट्री का आईएमडी भी है, यानी कि जो वर्ल्ड में छह रीजनल ऑफिस हैं यहाँ पर आईएमडी उसके डब्ल्यूएमओ के, यानी कि वर्ल्ड मीटरोलॉजिकल डिपार्टमेंट के ऑर्गेनाइजेशन के, उसी का एक ऑफिस हमारी कंट्री का आईएमडी भी है, ठीक है। तो ये है इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, ओके। तो अगर बात करें यहाँ पर इंडिया जो मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है, जो एक एक ऑफिस है यहाँ पर जो आरएमएस, ठीक है, तो इसमें से जो यहाँ पर यानी कि जो रीजनल स्पेशलाइज्ड मेट्रोलॉजिकल जो सेंटर है उनमें से एक हमारी कंट्री भी है यहाँ पर ये। तो हमारी कंट्री तेरह मेंबर को यहाँ पर बेसिकली ये एक वार्निंग देकर चलती है, इनके बारे में इंफॉर्मेशन या फिर एडवाइजरी देती है। तो ये कंट्री कौन सी है, तो बांग्लादेश हो गया, इंडिया हो गया, ईरान हो गया, मालदीव हो गया, Myanmar, Oman, Pakistan, Qatar, Saudi Arabia, Sri Lanka, Thailand, United Arab Emirates और यमन। याद रखिएगा पाकिस्तान के लिए भी जो वार्निंग वगैरह दी जाती है ये हमारी कंट्री का जो आईएमडी है उसी के द्वारा यहाँ पर ये काम किया जाता है। तो ये ओनली हमारी कंट्री के लिए नहीं है, और भी कई सारी कंट्रीज के लिए है। तो एक नया और यहाँ पर एक प्रॉब्लम देखने को मिलेगी अब यास के नाम पर, ठीक है। आगे अगर चलते हैं यहाँ पर जो नाम यहाँ पर दिया जाता है इसका क्या मतलब होता है, आखिर क्यों नाम देते हैं कि यार इसका नाम ये होना चाहिए। देखिए सबसे बड़ा तो ये बात है, अगर हम लोग सबको बोलेंगे यार साइक्लोन आ गया, साइक्लोन आ गया, आप लोग सोचिए सोसाइटी में हम लोग रहने एक पर्टिकुलर एक गांव में और वहां पर सारे जो लोग हैं सबका नाम एक ही है, ठीक है, सबका नाम वहां पर मान लीजिए सबका नाम वहां पर सचिन है, ठीक है। तो आप लोग देखिएगा तो कौन सचिन को कैसे डिफरेंस कर पाएंगे, तो साइक्लोन सबको साइक्लोन बोलेंगे तो कैसे डिफरेंस कर पाएंगे। तो चीज़ों को आइडेंटिफाई करना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है, तो जिससे उसका नाम लिया जा सके, उसके बारे में अवेयरनेस फैलाई जा सके और उसकी इंटेंसिटी बताई जा सके। अच्छा ये वाला साइक्लोन है, इसका नाम ये था, ये इंटेंसिटी में पहुंच गया। तो इसी के चलते आइडेंटिफाई किया जा सके इंडिविजुअल के द्वारा, अवेयरनेस क्रिएट की जा सके, लोगों को बोला जा सके कि यार ये ये प्रिकॉशन आप लोगों को लेनी है, अपना हिफाजत आप लोगों को करनी है, ये बात रहेगी। रिमूव किया जा सके कंफ्यूजन, ठीक है, क्योंकि अभी एक साइक्लोन देखने को मिला, फिर दूसरा आ गया, फिर तीसरा आ गया। अगर साइक्लोन ही बोलते रहेंगे तो लोग ये कहेंगे इससे कोरोना को कोरोना ही बोलते रहते हैं ना कि यार ये तो वही तो है, क्या हो गया इसके अंदर चेंज थोड़ी ना हुआ है कुछ, तो वो वाली चीजें देखने को मिलेगी। तो लोगों को इसके बारे में समझाया जा सके, ठीक है, जल्दी ही इसके बारे में जो भी वार्निंग है वो लोगों तक पहुंचाई जा सके, ये चीज़ें देखने को मिलेगी और लोग रिमेंबर कर सकें ईजिली साइक्लोन को। अच्छा ये वाला साइक्लोन आया था यार, ये तो ऐसा था, बड़ा खतरनाक था यार, ठीक है, अच्छा अब ये आ गया है, इसके अंदर ये चेंज देखने को मिल रहे हैं, तो इससे क्या होगा, इससे आप लोग चीज़ों को अंडरस्टैंड कर पाएंगे अच्छे से। तो ये बातें आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए। तो ये नेक्स्ट साइक्लोन है जिसके बारे में अभी हम लोगों ने डिस्कस किया, ठीक है। आइए अब आगे चलते हैं। ये एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर जो निकल कर आ रही है, ये है आठ लाख के करीब माइग्रेंट जो वर्कर हैं वो फिलहाल दिल्ली जो है वो छोड़ चुके हैं। दिल्ली के बारे में अगर मैं आप लोगों से बात करूं, एक टाइम ऐसा था कि दिल्ली में पैर रखने की जगह नहीं हुआ करती थी और आज के डेट में दिल्ली जो है वो सुनसान पड़ी हुई है। अगर आप लोग यहाँ पर ये पिक्चर्स देखते हैं तो काफ़ी लार्ज स्केल पर जो लोग हैं, क्योंकि मैक्सिमम लोग दिल्ली का बिल्कुल ऐसे हाल है जैसे यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका का, मतलब USA में मैक्सिमम लोग माइग्रेंट रहते हैं। दिल्ली की खुद की पॉपुलेशन काफ़ी कम है, मैक्सिमम लोग जो हैं वो इधर उधर से एनसीआर वाले रीजन से आकर यहाँ पर कोई जॉब के लिए, कोई पढ़ाई के लिए या फिर कोई मेडिकल सर्विसेज के लिए अलग अलग रीजन की वजह से दिल्ली वाले रीजन में आकर रहते हैं। तो अभी कंडीशन है यहाँ पर माइग्रेंट के बारे में, काफ़ी सारे लोग जो हैं वो यहाँ पर छोड़कर जा चुके हैं दिल्ली को। तो ये अच्छी बात यहाँ पर क्या देखने को मिल रही है, पहले जैसे लॉकडाउन लगा था ना, बहुत बुरी कंडीशन बन गई थी, बहुत सारे लोगों की जान चली गई थी। अब स्टेट जो है यहाँ पर एक दूसरे के साथ में कोऑपरेट कर रहे हैं। एक तो लॉकडाउन जैसा शब्द जो है ज़्यादा यूज़ नहीं किया जा रहा है, ऊपर से चीज़ों को आराम आराम से लेकर चल रहे हैं, चलो एक हफ्ते का और बढ़ा देते हैं, चलो पाँच दिन का बढ़ा देते हैं। तो इससे लोगों के अंदर ना थोड़ा सा थमास यानी कि तसल्ली आ जाती है कि यार ये दिक्कत नहीं होने वाली है, अच्छा आराम आराम से चीज़ें चल रही हैं। तो उन्हें कहते हैं कि ऑल इज़ वेल वाला कॉन्सेप्ट आमिर खान का, कि वो अंधा है पर फिर भी ऑल इज़ वेल बोलता रहता था। तो हम लोग सोचते थे कि हाँ यार, हाँ एक बंदा जो है यहाँ पर हमारी निगरानी कर रहा है, पर पता चला कि उसको दिखता ही नहीं है, तो वो क्या निगरानी करेगा, पर फिर भी दिल को तसल्ली हो जाती है। तो वही वाली बात यहाँ पर देखने को मिलती है। ठीक है, कुछ बातें कर लेते हैं, ये तो मैंने आप लोगों को बेसिकली बताई यहाँ पर दिल्ली के बारे में। इससे रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट एग्जाम में आप लोगों के लिए क्वेश्चन बन सकता है वो ये है, अभी यहाँ पर माइग्रेशन एंड डेवलपमेंट जो ब्रीफ एक रिपोर्ट तैयार की गई किसके द्वारा, वर्ल्ड बैंक के द्वारा। तो ये वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है, तो कहीं कोई कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए। कई बार आप लोगों से क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं कि अच्छा ये रिपोर्ट किसके द्वारा तैयार की गई है, तो देखिए अगर ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से बनते हैं तो आप लोगों के माइंड में उसको लेकर क्लैरिटी रहनी चाहिए, क्योंकि अगर कंफ्यूजन आप लोगों के माइंड में रहेगा तो उससे आप लोग चीज़ों को ढंग से कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर क्या बात की जा रही है, ये है माइग्रेशन एंड डेवलपमेंट ब्रीफ के बारे में। तो यहाँ पर वर्ल्ड जो बैंक है उसके द्वारा migration and development brief report तैयार की जाती है। तो इसमें यह बोला गया कि अगर एक कंट्री से दूसरी कंट्री में कोई पर्टिकुलर पर्सन जाता है, मान लीजिए हमारी कंट्री के लोग जो हैं वो आज की डेट में USA में गए हुए हैं, ठीक है, तो USA से जो पैसा भेजते हैं उसको रेमिटेंस बोलते हैं, पैसा हमारी कंट्री में जो भेजा जाता है हमारे लोगों के द्वारा। तो अभी इंडिया के द्वारा सबसे ज़्यादा रेमिटेंस रिसीव किया गया 83 बिलियन डॉलर, ठीक है, जो कि सबसे ज़्यादा है, और हमारी कंट्री में सबसे ज़्यादा रेमिटेंस रहता है। इसका मतलब ये कि हमारी कंट्री के लोग ही देश को, दुनिया को चला रहे हैं पूरी ये, ठीक है, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। तो अगर बात करें पहली बार जो था यहाँ पर 2019 में ये 83.3 बिलियन था, पर लेकिन अभी यहाँ पर 0.3 बिलियन ये डिक्रीज हो गया है। अब कितना हो गया यहाँ पर, ये 83 बिलियन यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल रहा है। सेकंड नंबर पर है चाइना, ये दो तीन नाम कम से कम याद रखिएगा। तीसरे पर है मैक्सिको, ठीक है, तो आई सी एम, ठीक है, तो ये याद रख लीजिएगा। फिर फिलीपीन हो गया, फिर इजिप्ट, फिर पाकिस्तान, तो पाकिस्तान भी है अगर टॉप टेन में बात करें, और फ्रांस और बांग्लादेश भी है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर जो रेमिटेंस, ऐसी कौन सी कंट्री से सबसे ज्यादा रेमिटेंस बाहर जाता है, तो वो भी पता होना चाहिए। तो सबसे ज्यादा USA से जाता है, और अब की बार खासकर USA से यहाँ पर इकोनॉमी जो है कोविड नाइन्टीन के बाद में अच्छी खासी रिकवर हो गई, तो इसलिए यहाँ पर USA से अच्छा खासा रेमिटेंस गया। अगर बात करें UAE, Saudi Arabia, Switzerland, Germany और चाइना, इनसे भी रेमिटेंस अच्छे खासे बाहर जाते हैं। इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह है कि देखिए कोविड नाइन्टीन के चलते भी यहाँ पर अभी फिलहाल जो है लोगों को यहाँ पर मतलब कई सारी कंट्री को रेमिटेंस अच्छा खासा मिला। रीजन क्या था? रीजन ये था कि जैसे कि मान लीजिए जैसे अगर यूएई जैसी कंट्री है, ठीक है, तो वहाँ से रेमिटेंस या फिर दूसरी कोई कंट्री है रेमिटेंस कम हुआ, वहाँ पर ऑयल की खपत कम हुई, पर लेकिन दूसरी साइड से रेमिटेंस बढ़ गया। जैसे USA जैसी कंट्री से वहाँ पर इकोनॉमी अच्छी हो गई तो वहाँ से रेमिटेंस बढ़ गया, तो हमारे रेमिटेंस में कोविड नाइन्टीन होते हुए भी कोई ज़्यादा गिरावट नहीं आई, ये एक अच्छी बात आप लोग बोल सकते हैं, ठीक है।
तो ये है यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात। आगे बात करते हैं, गुजरात जो है वो हब बन चुका है, हॉट स्पॉट बन चुके हैं यहाँ पर, यह म्यूक्योर माइकोसिस, ठीक है। तो ये जो बीमारी है इसके लगभग दो हज़ार दो सौ इक्यासी केस के करीब यहाँ पर अभी देखने को मिले। और और स्टेट को अगर आप लोग काउंट करेंगे सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ केसेस जो निकल कर आई है ये गुजरात के अंदर है, ठीक है। इसके बारे में कुछ और बातें अगर मैं आप लोगों से करूँ, यहाँ पर अभी बोला गया कि जो इसको ब्लैक फंगस के नाम से भी जाना जाता है कि ब्लैक फंगस के लिए हम लोग को जो भी एक्यूरेट जो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करानी है वो होनी चाहिए, कोई भी दवाई यहाँ पर कमी नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पर एक तरीके से इसी के साथ में जो यहाँ पर जो भी चीज़ें हैं वो लेकर चलनी है। तो ये बात बोली गई सोनिया गांधी जी के द्वारा। और इसके चलते मैं आप लोगों को यहाँ पर इसके बारे में कुछ बातें और बताना चाहता हूँ जिससे कि आप लोग चीज़ों को अंडरस्टैंड कर सकें, ठीक है। तो यहाँ पर एक सेकंड, ये वाले नहीं, ये वाले, ठीक है। अब इसके बारे में कुछ बात करते हैं। ब्लैक फंगस को यहाँ पर म्यूक्योर माइकोसिस के नाम से आप लोग जानते हैं और इसको बोला गया कि एंडेमिक डिक्लेयर कर दो। पर्टिकुलर एरिया में जब कोई बीमारी फैल जाती है तो उसको लार्ज स्केल पर अगर देखने को मिलता है तो उसको एंडेमिक की कैटेगरी में डाल देते हैं। तो कोविड नाइन्टीन के वो पेशेंट जिनका इम्यून सिस्टम जो है वो काफ़ी डाउन हो चुका है, तो उनके चलते यहाँ पर ये बीमारी उनको देखने को मिल रही है, तो उनको यहाँ पर फायदा पहुँचाने की बात की जा रही है। तो ये अभी तो मैंने ब्लैक फंगस के बारे में बात करी, अभी व्हाइट फंगस भी देखने को मिल रहा है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं ये व्हाइट फंगस है और यहाँ पर ये ब्लैक फंगस है। तो व्हाइट फंगस और ब्लैक फंगस दोनों, ये जो फंग जो फंजाई होता है बेसिकली उसकी वजह से जो बीमारी फैलती है वो यहाँ पर ये देखने को मिल रही है और अलग अलग एरिया पर ये इंपैक्ट डालती है। जैसे यहाँ पर ये देखा हम लोगों ने देखा कि यहाँ पर आंत के अंदर भी इंपैक्ट डाल रही है, गले के अंदर इंपैक्ट डाल रही है, ठीक है। इसी के साथ में पेट के अंदर जो हो गया और जो जैसे वेजाइनल पार्ट हो गया वहां पर भी इंपैक्ट डालती हुई नजर आती है, प्राइवेट पार्ट्स पर भी। तो ब्लैक फंगस जो है यहाँ पर ये सीरियस अभी जो बीमारी देखने को मिल रही थी ये किसकी वजह थी, ये थी यहाँ पर, ये याद रखिएगा, ये आप लोगों से पूछा जा सकता है, जो फंगी है इसका नाम याद रखिएगा, इसको बोलते हैं यहाँ पर म्यूक्योर माइस म्यूक्योर माई माइसेटाइट, ठीक है, माई माइसेटाइज, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। इसी तरीके से यहाँ पर अगर बात करेगा जो यहाँ पर जो ये व्हाइट फंगल है तो इसका यहाँ पर देखने को मिलेगा कैंडिडा, ठीक है। तो यहाँ पर कैंडिडा, तो यहाँ पर ये कैंडिडा है यहाँ पर व्हाइट फंगस के लिए, और ब्लैक फंगस के लिए यहाँ पर म्यूकोर माइसेटाइटिस, ठीक है। तो ये दोनों के नाम आप लोगों को पता होना चाहिए, आप लोगों से एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है। स्किन की बीमारी है, बाकी और भी प्राइवेट पार्ट्स पर भी देखने को मिलेगी जो प्रॉब्लम है यहाँ पर, ठीक है। इसी के साथ में यहाँ पर जो अनकंट्रोलेबल अगर ये बढ़ जाती है तो ये बॉडी के इंटरनल पार्ट में पहुंच जाती है, जैसे कि आप लोगों को किडनी में, हार्ट में, ब्रेन तक ये चीजें पहुंचती नजर आएगी। तो prevention is better than cure वाली बात है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पर। नेक्स्ट, डिजिटल मीडिया को बोला गया अभी यहाँ पर इंडियन वेरिएंट, जो यहाँ पर इंडियन वेरिएंट लिखा हुआ है ना, जैसे हम लोगों ने स्टार्टिंग में जब कोरोना वायरस निकल कर आया तो उसका नाम वांग वायरस का नाम दिया गया, क्योंकि वो चाइना की वांग सिटी से निकल कर आया, तो चाइना चिढ़ गया। डोनाल्ड ट्रंप ने बोला उसको चाइनीज वायरस, चाइना और ज्यादा चिढ़ गया। तो डब्ल्यू एच ओ ने तुरंत यहाँ पर आकर बातें की कि यहाँ पर ऐसा नहीं होना चाहिए कि इसको इस तरीके से आप लोग लेकर चलो।
तो किसी पर्टिकुलर कंट्री के नाम पर ब्लेम नहीं करना है कि हाँ ये उसका वायरस है। ऐसे यहाँ पर B one six one seven जो है इसको इंडियन वेरिएंट बोला जा रहा है। तो यहाँ पर ये डब्ल्यू एच ओ ने बोला कि नोट लिंक टर्म, यानी कि इसके साथ में बोला गया कि इंडिया के साथ में कोई लिंक नहीं करना है। वैसे डिजिटल मीडिया पर यहाँ पर ये वैसे यूज नहीं होना चाहिए कि इंडियन वेरिएंट आ गया कि हाँ इंडियन वेरिएंट है, ये क्या तरीका इंडियन वेरिएंट है, ठीक है। जब चाइनीज वायरस है वो चाइना चाइना का ही हो गया, अब वेरियंट तो सबके अलग अलग आ रहे हैं निकल निकल के, कहीं इस सिचुएशन के हिसाब से माहौल कुछ है तो वहाँ पर चीज़ें चेंज हो जा रही हैं। तो बेसिक फंडा यहाँ पर यह है कि आप लोगों को यहाँ पर यह देखना है कि ये वेरिएंट मार्केट में जो निकल कर आ रहे हैं इसमें इंडिया का नाम यूज नहीं करना है, ठीक है। तो ये बातें यहाँ पर होनी चाहिए। बेसिकली हमारी कंट्री का नाम क्यों यूज करें जब चाइना का यूज नहीं कर रहे यार, ये ऐसे थोड़ा ना होता है। तो वही चीजें हैं यहाँ पर, ठीक है। तो ये जरूरी है, पर लेकिन याद रखना ये बी वन सिक्स वन जो six B one six one seven के जो केसेस हैं काफी लार्ज स्केल पर हमारी कंट्री में देखने को मिले थे, ठीक है। अगर बात करें यहाँ पर, ये बेसिकली बात की जा रही है कि नेगेटिव रिपोर्ट अगर किसी की आ गई है तो इसका मतलब ये नहीं है कि प्रॉब्लम खत्म हो गई है। कोरोना वायरस चेक कराने गए, नेगेटिव रिपोर्ट आ गई, वाह मजे आ गए, हम तो कोरोना पॉजिटिव ही नहीं है, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं है कि बस भल्ले बल्ले भंगड़ा और पार्टी करना स्टार्ट कर दिया और सड़कों पर घूमना स्टार्ट कर दिया, नहीं। इतना खतरनाक चीजें हैं कि आप लोगों को अपने आप अपना ध्यान रखना पड़ेगा। फैसिलिटी इतनी नहीं है कि सबको सारी फैसिलिटी मिल जाए। तो prevention is better than cure वाली बात बार बार आती है। अगर आप लोग अपने आप को प्रिवेंट कर पा रहे हैं तो इनडायरेक्ट वे में आप लोग क्योर हो जाएंगे, वरना फिर आप लोगों को पता है कि कोई भी बीमारी जो है वो खतरनाक इंपैक्ट डालती हुई नजर आती है, ओके। तो ये इसके बारे में बातें की जा रही है। अरे हाँ, आगे बढ़ने से पहले क्वेश्चन है आप लोगों के लिए जो मैं भूल जाता हूँ कई बार। ये क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को देना है, इंडिया, चाइना और Russia all are the member of which of the following organisation, यानी कि ये ऑर्गेनाइजेशन के नाम है जी ट्वेंटी, ब्रिक और इसी के साथ में शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन। इसमें से किसका मेंबर जो है इंडिया, चाइना और रसिया तीनों इसमें से किस किस के मेंबर हैं, ठीक है। कौन सी ऑर्गेनाइजेशन जिसमें से तीनों के मेंबर इंडिया, रसिया और चाइना है, ठीक है। तो एक आसान सा क्वेश्चन है, पता होना चाहिए आप लोगों को। ये छोटी छोटी बातें हैं और डायरेक्ट UPSC भी कई बार ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से पूछती है कि इसमें कौन कौन मेंबर है और कौन कौन मेंबर नहीं है, ठीक है। आगे चलते हैं। आगे यहाँ पर बात की जा रही है हमारे पड़ोसी देश नेपाल में धमाल जारी है यहाँ पर। तो यहाँ पर अभी जो असेंबली है उसको डिसॉल्व कर दिया गया है और बोला गया नवंबर में इलेक्शन होंगे। तो ये अभी न्यूज़ निकल कर आ रही है नेपाल की साइड से। तो नेपाल हमारा पड़ोसी देश है जो कि हमारी कंट्री में उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, वेस्ट बंगाल और सिक्किम पांच राज्य को टच करता है। तो क्वेश्चन पूछा जाए अगर, देखिए दो कंट्री काफी ज्यादा न्यूज़ में फिलहाल, नेपाल आ गया इधर और इधर म्यांमार आ गया। तो अगर आप लोगों से पूछ ही ले कोई क्वेश्चन कि बताइए नेपाल जो है कौन कौन से एरिया को टच करता है या फिर म्यांमार कौन कौन से राज्य को टच करता है, तो ये चीजें आप लोगों के माइंड में कंफ्यूजन में नहीं होनी चाहिए, एकदम क्रिस्टल क्लैरिटी आप लोगों के माइंड में इनको लेकर होनी चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर जो बंगाल के अंदर अभी जो फिलहाल ममता बनर्जी जो जीत कर आई, तो बीजेपी के खेमे में स्ट्रगल चल रहा है काफी ज्यादा। इनकी इतनी ह्यूज विक्ट्री को देखकर जो भी उन्होंने अपना एक बेस बनाया था, तो कई सारे लोग जो है इधर उधर होने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि आप लोगों को पता है कि खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है, आप लोगों ने तो सुना ही होगा। तो वही माहौल यहाँ पर भी देखने को मिल रहा है। चलिए जो भी है, चीज़ें सही नहीं है, अगर एक पार्टी में है तो उसी में रहना चाहिए, काफ़ी उसका बुरे टाइम में साथ देना चाहिए, अगर अच्छे टाइम में वो आप लोगों के साथ दे रही है। चलिए जो भी है पॉलिटिक्स है, एंजॉय करते रहो। पॉलिटिक्स एक ऐसी चीज़ है कि आप लोगों को एंटरटेनमेंट देखने की जरूरत नहीं है आज की डेट में, तो खासकर ऐसे ऐसे केसेस आप लोगों को देखने को मिलते हैं अपनी कंट्री की पॉलिटिक्स में। आगे बात करें, यहाँ पर बात की जा रही है उड़ीसा के ट्राइबल कम्युनिटी के बारे में। उड़ीसा में यहाँ पर डोंगरिया और जो बॉन्ड जो कम्युनिटी है यहाँ पर कोविड नाइन्टीन से काफ़ी लार्ज स्केल पर जूझ रही है और ये पर्टिकुलर वनरेबल ट्राइबल ग्रुप की कैटेगरी में आती है। तो इसके बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ जो कि एग्जाम में क्वेश्चन की फॉर्म में आप लोगों से पूछी जा सकती है। अगर बात करें यहाँ पर अभी उड़ीसा के अंदर पर्टिकुलरली वनरेबल ट्राइबल कम्युनिटी काफ़ी लार्ज स्केल पर कोविड नाइन्टीन की चपेट में आ चुकी है, तो इसको पी वी टी जी बोलते हैं। आप लोग बोलेंगे आदिवासी तो हम लोग जानते थे, पर्टिकुलरली वनरेबल आदिवासी क्या हैं? पर्टिकुलरली वनरेबल आदिवासी वो हैं जो आदिवासी में भी बहुत ज़्यादा और गरीब और ज़्यादा पिछड़े हुए, कैसे कैसे आदिवासी उनको समझिए किनको बोलते हैं। पहले तो आप लोग ये ये बोलते हैं कि बहुत ज़्यादा आइसोलेटेड है, यानी कि वो देश दुनिया से कनेक्टेड ही नहीं है। उनको नहीं पता है कि कोरोना वायरस जैसी बीमारी जूझ रही है, उनको नहीं पता है कि आप लोग फाइव जी टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहे हैं, उनको नहीं पता है कि आप लोग मार्स पे, मंगल पे या फिर चांद ग्रह पर आप लोग पहुंच चुके हैं, ठीक है। वो इससे बहुत दूर रहते हैं, ठीक है। वो अपनी ज़िंदगी अपने हिसाब से अपने कस्टम रूल और रेगुलेशन से एंजॉय करते हैं। उनकी पॉपुलेशन या तो रुक चुकी है या फिर डिक्लाइन होती जा रही है, ठीक है। लिटरेसी लेवल इतना लो है कि वो लिटरेसी के नाम पर एल भी नहीं जानते कि क्या होता है, ठीक है, कि लिटरेसी है क्या बेसिकली। ओके, अगर बात करें यहाँ पर रिटर्न लैंग्वेज उनकी नहीं देखने को मिलती है, बस बात करते हैं उसी में जो समझते हैं वही समझते हैं और कोई उनकी लैंग्वेज नहीं समझ पाता है प्रॉपर में, तो उनकी लोकल लैंग्वेज बस वही जान पाते हैं। प्री एग्रीकल्चर प्रैक्टिस जब यहाँ पर धरती पर यानी कि हमारे देश में अगर आप लोग बात कर लीजिए, जब एग्रीकल्चर खेती करना स्टार्ट किया गया, हिस्ट्री में आप लोगों ने पढ़ा होगा, तब जाकर लोग जो थे वो यहाँ पर प्रॉपर वे में एक जगह फिक्स हुए चल कर, ठीक है ना, तब जाकर उनको यहाँ पर एक स्टेबिलिटी निकल कर आई, ठीक है। तो वो जो स्टेबिलिटी निकल कर आई यहाँ पर, तो वो तब निकल कर आई जब लोग फिक्स हुए, एग्रीकल्चर करना स्टार्ट किया, क्योंकि वहां पर खेती करना स्टार्ट की। पर लेकिन फिर भी कई सारी ऐसी खेती थी कि झूम एग्रीकल्चर आप लोग बोलते हैं, शिफ्टिंग एग्रीकल्चर आप लोग बोलते हैं, तो आज यहाँ पर खेती कर ली, कल वहां पर कर ली। पर लेकिन मैक्सिमम जो चीज़ें खेती अगर कहीं करनी है तो नदी के किनारे आप लोगों को बसना पड़ेगा। इसलिए जैसे गंगा रिवर है, जहां पर कोई नदी है उसके पास सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन आप लोगों को देखने को मिलेगी आज की डेट में भी, ठीक है। तो ये रीजन आप लोग जरूर समझिएगा। अभी अगर बात की जाए यहाँ पर तो ये सारी अगर दिक्कतें देखने को मिल रही हैं तो पर्टिकुलरली वनरेबल ट्राइबल ग्रुप की कैटेगरी में आ जाती है। अब क्वेश्चन क्या बन जाएगा, क्वेश्चन ये बन जाएगा कि ये किसके द्वारा डिसाइड की गई थी, उस कमीशन का नाम बताइए। तो 1973 में इंदिरा गांधी जी के टाइम पर यहाँ पर देबौर कमीशन देखने को मिला, ठीक है, जिसके द्वारा प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप की बात की गई कि ये ऐसा कोई ग्रुप होना चाहिए। और फिर आगे चलकर इसका नाम चेंज कर दिया गया 2006 में, इसको यहाँ पर प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप से यहाँ पर पर्टिकुलरली वनरेबल ट्राइबल ग्रुप का नाम हम लोगों ने दे दिया, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट बातें हैं इसके बारे में। बाकी उड़ीसा में बात की जा रही है तो कंट्री में जो टोटल ट्राइबल पॉपुलेशन है उसका नाइन परसेंट के करीब आप लोगों को उड़ीसा में देखने को मिलेगा। और वैसे थर्ड पोजीशन पर है उड़ीसा। बाकी अगर पर्टिकुलरली वनरेबल की कैटेगरी में बोले तो उड़ीसा में लगभग थर्टीन है यहाँ पर, ये तो काफी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर अगर उड़ीसा वासी आप लोग हैं। बॉन्ड जो ट्राइब है और इसी के साथ में मलकानगिरी हिल में देखने को मिलेगी। डोंगरिया कोंड है यहाँ पर, ये आप लोगों को नियामगिरी जो हिल है वहां पर देखने को मिलेगी, यानी कि मलकानगिरी और नियामगिरी हिल कहां पर है, ये उड़ीसा के अंदर एरिया आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ऐसा भी क्वेश्चन आप लोगों से डायरेक्ट बन सकता है। तो कहने का मतलब यार यहाँ पे ये हो गया कि कोई भी क्वेश्चन कहीं से भी निकल कर आ सकता है, फिर ये मत बोलना कि सर ने पढ़ाया नहीं, ठीक है, पढ़ाया था आप लोगों ने ढंग से रिविजन नहीं किया, ठीक है, तो रिविजन करते रहिएगा, ये मत बोलना क्वेश्चन कहाँ से आ गया। तो भाई साहब ऐसे क्वेश्चन बन जाते हैं, जरा सी देर में देबौर कमीशन पूछ लेंगे कि इससे रिलेटेड है, तीन चार कमीशन के नाम दे देंगे और आप लोग कंफ्यूज आ जाओगे, सर खुजाओगे, पर लेकिन नहीं खुजाने दूंगा सर आप लोगों को, ठीक है, अगर आप लोग लेक्चर रेगुलर ध्यान से सुनेंगे तो, ठीक है।
आगे चलते हैं यहाँ पर सेंटर के द्वारा यहाँ पर जो सीएम है यहाँ पर उनके द्वारा अपील की जा रही है सेंटर से, जो बेसिकली दिल्ली के हैं, कि यार दवाई का कोटा थोड़ा बढ़ाओ, हमारा दवाई का कोटा पूरा नहीं हो पा रहा है। बहुत सारे ऐसे सेंटर हैं जहाँ पर प्रॉपर दवाई नहीं मिल पा रही है, तो यहाँ पर इनोकुलेशन यानी कि जो टीके लगाए जाते हैं वो प्रॉपर वे में लोगों तक नहीं पहुँच पा रहे हैं, ठीक है। केजरीवाल साहब के द्वारा एक अच्छा काम ये किया जा रहा है कि इनके द्वारा एक करोड़ रुपए जो डूबी डॉक्टर की डेथ हो रही है उनको दिए जा रहे हैं। जी बिल्कुल ऐसे जैसे पुलिस में क्या करते हैं, पुलिस में सेम फंड है यहाँ पर दिल्ली पुलिस में। तो अगर किसी पर्टिकुलर इंसान की जान चली जाती है, ठीक है, ऑन ड्यूटी, तो उस पर्टिकुलर परिवार को, उसकी फैमिली को एक करोड़ रुपए दिए जाएंगे और ये मैक्सिमम जो इकट्ठे इनमें किए जाएंगे वो उन्हीं की सैलरी से कटेंगे जो उसमें जॉब कर रहे हैं, और कुछ कंट्रीब्यूशन यहाँ पर गवर्नमेंट का भी देखने को मिलता है, ठीक है। तो इस तरीके से अच्छा है, अगर कोई साथ में है तो ये ऐसे सपोर्ट यहाँ पर होनी चाहिए। ओके, आगे बात करते हैं यहाँ पर, यहाँ पर अभी दिल्ली में बीजेपी के द्वारा बोला गया कि ऑल पार्टी मीटिंग बुलाओ दिल्ली की सिचुएशन को सुधारने के लिए। यही बात सारी पॉलिटिकल पार्टी बोलते बोलते थक गई है बीजेपी को कि सेंटर में ऑल पार्टी मीटिंग बुला लो तो वो सुनने के लिए तैयार नहीं है। दिल्ली में यहाँ पर ये कर रहे हैं। देखिए चाहे दिल्ली हो चाहे सेंटर हो चाहे कोई भी स्टेट क्यों ना हो, सबको मिलकर all political party opposition opposition को साइड में रखकर, ऐसा नहीं कि अपोजिशन चल रही है अपोजिशन को छोड़िए, पहले प्रॉब्लम को देखिए, ठीक है। तो अपोजिशन को भी साथ देना चाहिए, अपोजिशन को भी यहाँ पर हरकतें नहीं करनी चाहिए कि नहीं यार ये फलां ढिमकाना कमियां निकालने पे तुलना है। तो मिलकर काम कीजिए एक दूसरे के साथ में, एक दिक्कत जो है देश में उसको सुधारिए और बाकी तो बाद में अपना पॉलिटिक्स करते रहना, यही है हम भी और आप लोग भी, कहीं नहीं जा, जा रहे हैं सारे, ठीक है। तो वो बातें हैं यहाँ पर। ये आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर अभी ये दिखाया जा रहा है कि बारिश जो दमादम देखने को यहाँ पर मिली अभी एक साइक्लोन की वजह से, जिसका नाम मैंने आप लोगों से पूछा है, मुझे नहीं बताना है, ठीक है, <laughs> जो मैं बार बार रुक जाता हूँ, बहुत बोलने से बार बार मुंह पे आता है, रुक गया फिर से। तो उसकी वजह से यहाँ पर अभी कई सारे फूड ग्रेन्स वगैरह जो हैं वो फ्लोट करते हुए देखने को मिले, यानी कि गेहूँ वगैरह जो है काफ़ी लार्ज स्केल पर बर्बाद भी होते हैं और एक साइड में लोग जो है भूखे मरते हैं। तो ये सिचुएशन अभी यहाँ पर काफ़ी दयनीय कंडीशन है। हमारी कंट्री में जो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम ये है कि खेतों से जो अनाज निकल कर आता है वो लोगों की थाली में पहुंचने से पहले बहुत ज़्यादा बर्बाद हो जाता है। तो सप्लाई, जो सप्लाई चेन है वो प्रॉपर वे में नहीं है। एक कोल्ड स्टोरेज फैसिलिटी होनी चाहिए वो अच्छी नहीं है, यानी कि जहाँ पर आप लोग सामान को रख सको खराब ना हो। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिसके ऊपर काम किया जा सकता है। आसाम के अंदर अभी नई गवर्नमेंट बनकर आई, आते ही सबसे पहला काम किया गया काउ प्रोटेक्शन बिल के लिए, ठीक है। कोविड नाइन्टीन की वजह से लोग जूझ रहे हैं, ये भी लेकर आओ, चलिए सही है, पर लेकिन उस पर ज़्यादा फोकस दे लो अभी। तो यहाँ पर गवर्नर के द्वारा अभी यहाँ पर कमिटमेंट किया गया, प्रोटेक्ट किया जाएगा यहाँ पर। देखिए गाय भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है अगर आप लोग देखा जाए तो, ठीक है। वैसे देखा जाए अगर पर्टिकुलर गाय को, अपनी देसी गाय की बात कर रहा हूँ मैं, अमेरिकन गाय की बात नहीं कर रहा हूँ। गाय का मूत्र जो होता है वो भी बोला जाता है कई जगह दवाइयों में यूज़ किया जाता है, पर लेकिन ये नहीं कि आप लोग रामबाण बना लोगे उसको, कैंसर के लिए भी आप लोग बोलो कि हर जगह कुछ पर्टिकुलर चीज़ों में फ़ायदा होता है वहाँ पर यूज़ करो, जरूरी है यहाँ पर ये। तो अपनी लोकल ब्रीड जो है हम लोग को प्रोटेक्ट करनी चाहिए, ठीक है। तो ये जरूरी है, तो इनके ऊपर हम लोग को काम करना चाहिए। बल्कि इसमें तो सेंटर को काम करना चाहिए जहाँ जहाँ पर भी हमारी लोकल ब्रीड है, ना कि गाय की, जिसकी भी हमारी लोकल ब्रीड है, चाहे वो गाय की है, चाहे बैल की है, चाहे भैंस की है, ठीक है। तो सबकी लोकल ब्रीड को हम लोग को फोकस देकर चलना चाहिए। कई सारी बीमारी आज के डेट में लोकल एरिया में भी देखने को मिलती है। तो अभी यहाँ पर ये जो बेसिकली आसाम के अंदर जो है सबसे पहले अभी यहाँ पर काउ प्रोटेक्शन बिल की बात की जा रही है, ठीक है।
चलिए जो भी है अच्छा है, जो भी इनको सूटेबल लग रहा है वो चीज़ें की जा रही है। बाकी उत्तर प्रदेश में दिक्कत ये देखने को मिल रही है कि यहाँ पर जो बात करें अगर यहाँ पर, अरे हाँ आसाम, ओके <laughs> चलिए सही है, कोई नहीं <laughs> कुछ और बोलने वाला था। आसाम में भी इलेक्शन में यहाँ पर भी पार्टी जीत कर आई, मुझे लगा, चलिए कोई नहीं। <clears throat> अगर बात करें आगे यहाँ पर, मैं <coughs> कुछ नहीं क्या बोलने वाला था मैं <laughs> मैं बोलने वाला, मुझे लग रहा था कि आसाम में कांग्रेस की गवर्नमेंट है, ठीक है, मैंने कहा यहाँ पर तो अभी नई पॉलिटिकल पार्टी जीत कर आई, बीजेपी की गवर्नमेंट बनी है ना यहाँ पे, तो मुझे कांग्रेस से लग रहा था। चलिए कोई नहीं, सही है जो भी है, पर थोड़ा सा चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए जो ज़्यादा ज़रूरी है। एक इंसान मर रहा है उस पर ज़्यादा फोकस देना चाहिए, वो ज़्यादा ज़रूरी है। चलिए अच्छी बात है, आगे चलते हैं। बात करते हैं यहाँ पर एक तरीके से शुगर कैन के बारे में, जो कि गन्ना जिसको बोलते हैं आप लोग, गन्ना जो गुड़ खाते हैं, जो मेरा तो फेवरेट है भाई साहब <laughs> जो काफ़ी अच्छा लगता है। अगर बात करें यहाँ पर, अगर खाना खाने के बाद में आप लोग हल्का सा एक गुड़ की डली खा लें, एक छोटी सी, ठीक है, गुड़ का एक पीस अगर आप लोग ले तो पाचन तंत्र आप लोग का बहुत अच्छा रहेगा, पेट से रिलेटेड बीमारी देखने को मिलेगी। और अगर पेट आप लोगों का अच्छा है तो ये समझिए आप लोगों ने बहुत सारी बीमारियों को साइड में रख दिया उठाकर, ठीक है। तो इसी के चलते शुगर कैन में यहाँ पर भी बात की जा रही है कि पेस्ट अटैक देखने को मिलता है, टिड्डी का अटैक देखने को मिल सकता है आने वाले टाइम में। आप लोगों को याद होगा ना, मैंने आप लोगों को पढ़ाया था ऑस्ट्रेलिया के अंदर में चूहों का अटैक देखने को मिल रहा है, जिसकी वजह से ऑस्ट्रेलिया के द्वारा लगभग यहाँ पर 50 मिलियन जो डॉलर हैं वो अभी देने की बात की जा रही है सिचुएशन को कंट्रोल करने के लिए। तो ऑस्ट्रेलिया के अंदर चूहों का अटैक, चूहों की बारिश हो रही थी ऑस्ट्रेलिया के अंदर, तो ऐसी भी मैंने आप लोगों को एक पिक्चर दिखाई थी, ठीक है। तो ये कंडीशन है यहाँ पर जो कि आप लोग अंडरस्टैंड कर सकते हैं, ओके। तो ये चीज़ें हैं। देखिए अगर मान लीजिए मैंने आप लोगों को जो हमारी नैनो मैगजीन आती है शाम को 10 बजे, उसमें अगर कोई टॉपिक मैं आप लोगों को पढ़ाता हूँ, ठीक है, अगर कोई क्वेश्चन पूछता हूँ तो उसका आंसर जो है उसी के नीचे दिया करें, ठीक है। कई सारे बच्चे क्या करते हैं, हिंदू के वीडियो में अगर कोई क्वेश्चन पूछता हूँ उसका नैनो वाली मैगजीन जो आती है हमारी उसके नीचे जाकर आंसर देते हैं, और उसके अंदर क्वेश्चन पूछता हूँ तो हिंदू के नीचे आकर आंसर देते हैं, उसका आंसर वहीं पर दिया कीजिए उसी वीडियो के नीचे, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखिए, क्योंकि वहाँ पर जो टॉपिक होते हैं वो मैक्सिमम आप लोगों के एक इस तरीके से पढ़ाने की कोशिश करता हूँ। वहाँ पर, यहाँ पर तो पूरे न्यूज़पेपर का मैं आप लोगों को एक डिस्कशन कराता हूँ, वहाँ पर पर्टिकुलर टॉपिक कई सारे आप लोगों के कवर हो जाते हैं, ठीक है, उनकी फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन कई सारी कवर हो जाती है। तो दोनों वीडियो कंबाइंड current अफेयर आप लोग कवर करती है, ठीक है, तो उसको आप लोग वहीं पर ही देखिएगा। 6 बॉडीज और निकाले गए यहाँ पर अभी, ये मुंबई से, जो कि अभी प्रॉब्लम यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो ये कई सारी दिक्कतें निकल कर आ रही हैं। तो अभी यहाँ पर कैप्टन की वजह से बोला जा रहा है कि ये कोताही देखने को मिली, कई सारे लोगों की जान चली गई, पर लेकिन ये भी बोला जा रहा है कि कैप्टन की कमी गलती नहीं है, और भी बहुत सारी चीज़ें रेस्पॉन्सिबल हैं। चलिए लोगों की जान बचनी चाहिए, उनकी जान नहीं जानी चाहिए, ये एक इंपॉर्टेंट बात है। अगर आप लोगों से मैं पूछूं आज के डेट में जो रोबोटिक्स है, ठीक है, उसके अंदर कोई एज बार होना चाहिए, तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि कोई एज बार नहीं होना चाहिए रोबोटिक्स के अंदर। तो रोबोटिक्स जो है उसमें देखिए कोई पर्टिकुलर टैलेंटेड पर्सन है तो वो सामने आना चाहिए, यानी कि ये हिंदू है, ये मुसलमान है, ये उस रीजन का है, उस रिलीजन का है, ये लड़का है, ये लड़की है, नहीं, टैलेंट उसके अंदर होना चाहिए, चाहे लड़की हो चाहे लड़का हो, चाहे किन्नर हो, चाहे हिंदू हो, चाहे मुसलमान हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो, चाहे वो उत्तर प्रदेश हो, चाहे बिहार से हो, चाहे वो तमिलनाडु से हो, पर लेकिन टैलेंट होना चाहिए। तो एज बार नहीं होनी चाहिए। तो यही बोला गया है कि यहाँ पर एक तरीके से, और ये नेसेसरी है, कोई फन पॉइंट नहीं है यहाँ पर ये, तो ये इंपॉर्टेंट है। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गया, रोबोटिक्स हो गया, इनके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की रिक्वायरमेंट है ताकि चाइना जैसी कंट्री को भी टैकल किया जा सके और अपनी कंट्री को सेव किया जा सके। आगे बात करें यहाँ पर तो म्यूजिक डायरेक्टर जिनका नाम था यहाँ पर रामा लक्ष्मण, ठीक है, तो राम लक्ष्मण आप लोग बोल सकते हैं बेसिकली, इनकी रिसेंटली अभी डेथ हो गई है। मैंने प्यार मैंने प्यार किया, इसी के साथ में हम आपके हैं कौन, ठीक है, हम साथ साथ हैं, ये ऐसी मूवी है जिसमें इनका काफ़ी बड़ा रोल रहा, इनको इनके द्वारा डायरेक्ट किया गया और ये काफ़ी फेमस मूवी रही, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर ये जो मूवीज़ हैं ये अपने टाइम में जिनके गाने जो आते हैं आज के टाइम भी वो सॉन्ग ऐसे हैं कि एवरग्रीन है, ठीक है, जिनको आज भी सुनोगे आप लोगों को एक अंदर से फ्रेशनेस फील होगी। आज की डेट के गाने नहीं है, पार्टी मैंने ले ली आज, क्या क्या है वो <laughs> वो तो एक अलग ही सिंगर आ गई। पर लेकिन अच्छी बात पता है क्या लगती है उसकी, क्या नाम है उसका, पूजा, नाम याद नहीं है, पूजा पूरा नाम क्या है उसका <laughs> तो वो लड़की है, नाम स्लिप हो गया माइंड से, नहीं आ रहा याद, बताइएगा क्या नाम है उसका। उसके जो सॉन्ग होते हैं वो उसको मतलब लोग जो है खूब क्रिटिसाइज करते हैं, पर बंदी को जो है अपने ऊपर कॉन्फिडेंस देखो फिर भी कोई ना कोई गाना निकालती रहती है, ठीक है। तो पैसे पता नहीं कैसे कैसे गाने आते हैं जो भी हैं, पर लेकिन ठीक है, इंसान को अगर अच्छा लग रहा है उससे खुश है तो उसको एंजॉय करना चाहिए उस काम को, ठीक है। उसको अच्छा लग रहा है ना वो, और उसके अंदर उसको लग रहा है कि ये टैलेंट है, वो चेंज करना चाह रही है। जैसे हनी सिंह आए, बादशाह आया, ठीक है, अलग अलग सिंगर आ रहे हैं, ठीक है। तो अभी आप लोगों को बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट सिंगर देखने को मिल रहे हैं, तो वो भी अपनी एक कैटेगरी क्रिएट करने की कोशिश कर रही है, वो लोगों के क्रिटिसिज्म के सामने झुक नहीं रही है। ये अच्छी चीज़ लग रही है मुझे उस बंदे की। खूब उसको एक तरीके से गालियाँ पड़ती है, कमेंट वगैरह उसने ऑफ कर रखे हैं, सारी लाइक डिसलाइक सब ऑफ कर रखे हैं उसने, पर फिर भी कॉन्टिन्यूस वीडियो बनाती है। उसको उससे फर्क नहीं पड़ रहा है लोग क्या सोच रहे हैं, उसको उससे फर्क पड़ रहा है कि मैं क्या सोच रही हूँ। तो ये आप लोग उससे सीख सकते हैं। <laughs> नाम बताइए जरा, नाम निकल गया माइंड से। गवर्नमेंट कांट, देखिए ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पर ये, ठीक है, government can't seek removal of Twitter tag. जैसे मैं ट्विटर पर आप लोगों को कुछ पोस्ट करता हूँ, ठीक है, या ट्विटर पर मैंने कोई पोस्ट कर, तो मैं कई बार क्या लिख देता हूँ, हैश टैग SLV, ठीक है, हैश टैग SLV लिख देता हूँ। कई सारे बच्चे जैसे लिखते हैं वहां पर hash tag S L V one million, ठीक है, कई सारे बच्चे लिखते हैं hash tag S L V S L V army, ठीक है। तो ये सारे टैग जो होते हैं, ये टैग ये होते हैं कि अगर कल को कोई इनमें से कोई सा भी टैग यूज करेगा, तो अगर किसी ने भी वो टैग यूज करेगा, उस टैग के ऊपर आप लोग क्लिक करेंगे तो जितने भी कमेंट उससे रिलेटेड हुए हैं, चाहे वो ट्विटर पर हो चाहे वो फेसबुक पर हो, तो सारे एक जगह इकट्ठे हो जाएंगे। तो ये टैग का मतलब ये होता है कि टैग डाल देते हैं, ठीक है। तो अगर मान लीजिए कोई गवर्नमेंट के खिलाफ कोई टैग डाल रहे हैं, ठीक है, जैसे एक टैग चला था काफी लार्ज स्केल पर जो वायरल हुआ कि मोदी रोजगार दो, तो अपने प्राइम मिनिस्टर जी के नाम पर वो टैग चला था। तो वो टैग ऐसा है कि कोई भी अगर उस टैग को यूज करेगा तो जितने भी सारे कमेंट हो गए उस टैग के, वो सारे नीचे आ जाएंगे। तो इसका मतलब एक तरीका ऑनलाइन प्रोटेस्ट हो गया वो, ठीक है, या अपनी चीज को ज्यादा लोगों तक पहुंचाने की बात हो गई, ठीक है। यहाँ पर ये सारी चीजें, तो ये इस तरीके से यहाँ पर अगर कोई पर्टिकुलर ऐसा टैग चल रहा है तो गवर्नमेंट क्या कहती है कि ये गलत टैग है, इसको हटाओ, ठीक है, इसकी वजह से यहाँ पर दिक्कत देखने को मिल रही है। तो ट्विटर को आप लोग ऐसा नहीं बोल सकते कि ये टैग हटा दो पर्टिकुलर, ठीक है। इसका मतलब तो ये हो गया आप लोग सोशल मीडिया हैंडल को अपने हिसाब से चलाने की कोशिश करो, जो कि सही तरीका नहीं है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये बात यहाँ पर बोली गई है, ठीक है। अभी यहाँ पर बात की जा रही है नरसिम्हन नरसिम्हन जो है, एम एस नरसिम्हन, ये रिसेंटली अभी हमारे बीच में नहीं रही, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट थे और पद्म पद्म भूषण भी मिल चुका था इसको 1990 में, ठीक है। तो ये अब बीच में नहीं रही। बहुत सारी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी थी यार जिनको कोविड नाइन्टीन चपेट के ले गया, तो उनमें से अब यहाँ पर एक साइंटिस्ट ये हैं, इनको भी आप लोगों को ऐड करना पड़ेगा इसी पर्टिकुलर एरिया में। साइंटिस्ट आप लोगों ने देखा होगा नॉर्मली साउथ इंडिया के जो लोग हैं ना वो ज़्यादा पढ़ते हैं और ज़्यादा चीज़ों पर फोकस देते हैं, ठीक है। तो ये भी तमिलनाडु से होते हुए यहाँ तक पहुँचे, तो इनके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं, ओके। अब यहाँ पर चाइनीज एक साइंटिस्ट जिन्होंने हाइब्रिड, जिनको फादर ऑफ हाइब्रिड राइस बोला जाता है, ठीक है, जिन्होंने हाइब्रिड राइस जो निकल कर सामने आया, जो ये बनाया गया, तो इनका नाम है यहाँ पर युआन लोंग पिंग, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर वाई एल के नाम से याद रख सकते हैं, या फिर आप लोग Y L Ping, Long Ping, Y L P, ठीक है, तो एल पी जी नहीं वाई एल पी, ठीक है, तो उनके नाम से याद रखिएगा। तो इनको फादर ऑफ हाइब्रिड राइस के नाम से भी जो भी देखने को मिलता है, वो इनके द्वारा काफ़ी लार्ज स्केल पर फेमस किया गया, लोगों तक पहुंचाया गया, जिससे लोगों को एक खाना मिला, जो भूखे मरते थे उनको चावल जैसी चीज़ें पहुंच पाई। तो एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है, ठीक है। फादर ऑफ वर्ल्ड एग्रीकल्चर के बारे में बात करें तो कौन है, फादर ऑफ इंडियन एग्रीकल्चर कौन है, ये इनके दोनों के नाम भी आप लोगों को बताने हैं। इजिप्ट ने बोला गया है कि हमास और इसराइल के बीच में थमास लाने की कोशिश करेंगे, यानी कि चीज़ों को रोकने की कोशिश करेंगे। तो इसके चलते यहाँ पर एक युद्ध विराम संधि की बात की जा रही है। बहुत सारे लोगों की जान जा चुकी है, बहुत सारे लोगों के घर वगैरह डिस्ट्रॉय हो चुके हैं, तो चीज़ों को नॉर्मल करने की कोशिश की जा रही है, तो अच्छी बात है। यहाँ पर सीरम इंस्टीट्यूट की जो सप्लाई है कोवैक्स वैक्सीन की, ये इंडिया का पुअर प्लानिंग देखने को मिल रही है। देखिए हमारी कंट्री में ना लास्ट मार्च में लॉकडाउन लगा दिया गया था, तो लास्ट मार्च में जब लॉकडाउन लगाया गया तो तब से लेके अब तक का अगर आप लोग देखिएगा तो मार्च में पूरे हो गए हमारे पूरे जो है बारह साल, वो सॉरी बारह महीने, इसके बाद में भी कॉन्टिन्यूस हम लोग अब मई में आ गए हैं, तो आप लोग लगभग चौदह से पंद्रह महीने बोल सकते हैं। इतना टाइम काफ़ी होता है चीज़ों को मैनेज करने के लिए, पर लेकिन उसके बाद में भी हम लोग और ज़्यादा बुरी कंडीशन में पहुंच गए। तो ये सोचने के लिए मजबूर करता है कि हम लोगों ने न तो प्लानिंग की थी मेडिसिन को लेकर, ना प्लानिंग की थी इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर, ना प्लानिंग करी थी ऑक्सीजन सिलेंडर को लेकर, ना प्लानिंग करी थी यहाँ पर जो टेस्ट कर किट होती है उनको लेकर। तो बहुत सारी दिक्कतें यहाँ पर देखने को मिल गई हैं, तो इसलिए यहाँ पर प्रॉब्लम का सोल्यूशन नहीं कर पाए हम लोग, तो इसी में दवाई में भी मिसमैच अभी देखने को मिल रहा है, ठीक है। कोविड नाइन्टीन जो है वो यहाँ पर एक कॉमन कोल्ड की तरीके से हो जाएगा अब आने वाले टाइम में, जैसे नॉर्मली आप लोग खांसी जुकाम हो गया तो कोविड नाइन्टीन भी उसी तरीके से एक कैटेगरी डेवलप हो जाएगी आने वाले टाइम में, ये बोला जा रहा है जो स्टडी के द्वारा, क्योंकि ये बीमारी ऐसी है जो यहाँ से जाने वाली नहीं है। तो यानी कि मास्क लगाना, हैंड सैनिटाइजर ये है, इनको ज़िंदगी का पार्ट बना लीजिए, और डिस्टेंस बना के रखना, लोगों के गले न मिलना, तो ये भी आप लोगों को दूर से राम राम, हमारी बहुत अच्छी है, दूर से राम राम नमस्ते, ठीक है। तो इससे बीमारी कहीं ना कहीं काफ़ी हद तक हम लोग रोक पाएंगे। आगे बात की जा रही है ब्रिक के बारे में, क्या नाम है इसका, ब्राजील, रसिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका, ठीक है। तो जो क्वेश्चन मैंने पूछा था तो एक तो ऑप्शन आप लोगों के सामने आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर ब्रिक जो है, यहाँ पर ब्रिक में अगर बात करें अभी जो इसका एस्ट्रोनॉमी जो वर्किंग ग्रुप है उसके द्वारा भी बात की जा रही है कि एक टेलीस्कोप देखने को मिलेगा, एग्जिस्टिंग जो टेलीस्कोप नेटवर्क है वो फायदा पहुंचाएगा पर्टिकुलर जो कंट्री है यहाँ पर, और फ्यूचर के लिए भी रिसर्च के फील्ड में काम करने की कोशिश करेगा।
तो यहाँ पर ब्रिक का जो एस्ट्रोनॉमी वर्किंग ग्रुप है उसके बारे में बात की जा रही है, तो मिलकर काम करने के लिए तैयार है यहाँ पर ये। तो एक अच्छी बात है यहाँ पर चाइना के साथ मिलकर हम लोग इस पर्टिकुलर एरिया में कम से कम काम कर रहे हैं। तो दोनों कंट्री के बीच में अगर नॉर्मल माहौल देखने को मिलता है तो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर अच्छी होती हुई नजर आएंगी, ठीक है। तो इसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। ब्रिक जो है स्टार्टिंग में यहाँ पर जब ये ग्रुप बनाया गया तो इसमें ब्राजील, रसिया, इंडिया और चाइना था। तो बाद में चलकर इसमें साउथ अफ्रीका भी जुड़ गया। तो जैसे ही इसमें साउथ अफ्रीका जुड़ा, अब यहाँ पर टोटल पांच मेंबर हो गए। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर दो सबसे बड़ी जो इकोनॉमी है यहाँ पर इंडिया और जो आज के डेट में आप लोग बोलिए चाइना, और सबसे ज़्यादा पॉपुलस की दो कंट्री है यहाँ पर, ये मैक्सिमम मार्केट यहीं पर ही देखने को मिलेगी। तो इसके चलते यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है दोनों कंट्री, ठीक है। तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन हो गई, इसके बारे में कंफ्यूजन नहीं होना है, यानी कंफ्यूजियाना नहीं है, ओके। आगे चलते हैं, आंसर क्या है इसका, क्वेश्चन का आंसर। तो जी ट्वेंटी मेंबर आप लोगों को पता ही है कौन कौन है जी ट्वेंटी मेंबर, एक बार लिखकर नीचे थोड़ा सा रिवीजन कर लीजिएगा। शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन और बाकी के यहाँ पर जो ये है इनके अंदर कौन कौन से मेंबर एक बार देख लीजिए। आंसर डी हो गया वैसे इसका। जी ट्वेंटी के अंदर यहाँ पर कनाडा हो गया, फ्रांस हो गया, Germany, Italy, Japan, USA, United State of America, Argentina, Australia, Brazil, China, European Union, India, Indonesia, Mexico, South यहाँ पर ये हो गया Saudi Arabia, South Africa, South Korea और तुर्की, ठीक है। तो ये टोटल बीस मेंबर आप लोगों को देखने को मिलेंगे। जी एट मेंबर में रसिया था पहले, अब जी एट नाम का कोई ग्रुप नहीं रहा है, वो जी सेवन बन गया क्योंकि रसिया बाहर निकल गया। शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन में आप लोगों को इंडिया भी देखने को मिलेगा और चाइना भी देखने को मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पर पाकिस्तान भी है। इंडिया और पाकिस्तान के द्वारा एक साथ में ऐड किया गया था। अब कब ऐड किया गया था ये आप लोगों को बताना है, जो इंडिया चाइना एक साथ में ऐड हुए थे, सॉरी इंडिया और पाकिस्तान एक साथ में ऐड हुए थे, ठीक है। अगर बात करें यहाँ पर तो ब्रिक के अंदर मैंने आप लोगों को बताई दिया, तो यहाँ पर भी है, तो डी इसका आंसर आप लोगों को देखने को मिलेगा, जिसमें सारे मेंबर सामने निकल कर आते हैं। तो बेसिक इन्फॉर्मेशन है, कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड। अब की बार जी ट्वेंटी से पूछा गया, हो सकता है अब जी सेवन से पूछ ले जाए, ठीक है, कुछ ऐसा ग्रुप बन जाए, या फिर ई नाइन से पूछ ले जाए, जो कि एजुकेशन को लेकर काफी ज्यादा न्यूज में था। ई नाइन भी मैंने आप लोगों को पढ़ाया था। रिविजन करते रहिए यार, पढ़ाया सब कुछ जाता है, बस आप लोग रिविजन नहीं करते हैं और ये आप लोगों को ले डूबता है। तो ये चीज़ें आप लोग ध्यान रखिए, रिविजन करिए, कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। बाकी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ पर ये है कि अब तक मैंने आप लोगों को पीडीएफ नहीं प्रोवाइड कराई दो तीन दिन से। सारी पीडीएफ आप लोगों को आज शाम तक मैं कोशिश करूंगा कि प्रोवाइड करा दूं, क्योंकि आज शाम को मैं अपनी जो मैंने अपना जंगल, जो शेर का जंगल होता है वहाँ पर पहुंच जाएगा, ठीक है, अपने जो गुफा में मैं पहुंच जाऊंगा जहां से मैं नॉर्मल आप लोगों के लिए वीडियो बनाता हूं। तो आप लोगों को सारी फिर पीडीएफ मैं प्रोवाइड करा दूंगा। टेलीग्राम पर सारी चीज़ें एक जगह इकट्ठे मिल जाएगी। क्वेश्चन वगैरह भी जो पोस्ट नहीं कर रहा हूँ वो भी पोस्ट करना स्टार्ट कर दूंगा, तो टेलीग्राम पर आप लोग कनेक्ट रहिए, ठीक है। तो यहाँ पर ये बाकी का ट्विटर पर भी कनेक्ट रह सकते हैं, इंस्टाग्राम और फेसबुक अगर यहाँ पर आप लोग हैं तो कनेक्ट हो जाइए, अगर नहीं है तो यूज़ मत कीजिए इनको, अभी डिस्टेंस बना कर रखिए इन चीज़ों से, क्योंकि आप लोगों का टाइम जो है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अपने टाइम को आप लोग सेव कीजिए और उसका अपनी पढ़ाई में लगाइए। तो ये थी आज की नन्ही मुन्नी बातें। I hope कि आप लोगों ने इसको एंजॉय किया होगा। कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन है जरूर बताएगा। और कितना रेट आप लोग इसको देंगे लेक्चर को टेन में से, रेट जरूर दीजिएगा ताकि इसको इंप्रूव किया सके, एज ए फीडबैक रहेगा ये आप लोगों का मेरे लिए, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलता हूँ। अपना ध्यान रखिए, अपने परिवार का ध्यान रखिए। तो बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करा। तब तक के लिए जय हिंद।